Say hi guys welcome back to my channel kdramaworldz. So guys आज मैं because this is my first life का चौदहवां एपिसोड एक्सप्लेन करूंगी। अगर आपने पुराने एपिसोड नहीं देखे हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है। एपिसोड की स्टार्टिंग में देखते हैं जंगमिन एंड सेही जब एक दूसरे के सामने आते हैं, दोनों एक दूसरे को पहचान लेते हैं और दोनों शौक होते हैं। जीहो उन दोनों को दूर से देख रही होती है, तभी जंगमिन धीरे धीरे उसे हेलो बोलती है, सेही भी दोबारा हेलो बोलता है। जंगमिन पूछती है तुम यहाँ रहते हो? वो कहता हाँ मैं यहीं रहता हूँ। दोनों फिर थोड़े शौक होते हैं। फिर ना जंगमिन अपना बिजनेस कार्ड देती है, सेही उसे ले लेता है। फिर वो ना जल्दी से जाके अपने कार में बैठ जाती है। सेही चला जाता है। तभी जीहो आती है जंगमिन के पास और उससे कहती है तुम चली जाओ, मेरे हस्बैंड मुझे लेने आ रहे हैं, इसलिए फिर वह चली जाती है। फिर सेही जीहो को कॉल करता है, वह कॉल पिक करती है, पूछता है कि तुम कहाँ हो। जीहो कॉल ना पिक करने के लिए सॉरी बोलती है। फिर वो कहती है मैं तुम्हारे बगल में हूँ। फिर दोनों एक साथ घर जाने के लिए निकल जाते हैं। घर आने के बाद से ही थर्मस में चाय बनाता है, जीहो को रात के पीने के लिए देता है ताकि वो टायर्ड फील ना करे। वह कहती है मैं थक चुकी हूँ। उसका बिहेवियर थोड़ा चेंज हो जाता है और वो गुड नाइट बोले बिना ही अपने रूम में चली जाती है। जीहो बेड पर बैठी ही होती है और जंगमिन के दर्दनाक पास्ट के बारे में सोचती है और सेही की शादी के पिछले एक्सप्लेनेशन और अबनॉर्मल लाइफ जीने की इच्छा को भी याद करती है। उधर तभी सेही का कॉल आ जाता है, वह दोबारा लिखने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन बोलता है। जियो थैंक यू बोलती है बदले में। उधर होरंग संगू से मिलने जाती है क्योंकि उसके पास वोनसोक के बारे में सलाह लेने के लिए कोई ऑप्शन ही नहीं होता। वह सोचती है कि वह ऐसा क्या करे कि वोनसोक उसके पास वापस आ जाए। दोनों कुछ देर बात करते हैं रेस्टोरेंट में, फिर वो उससे बाय बोलकर चली जाती है। अब कहानी पास्ट में जाती है, जब बस स्टॉप पे होरंग बस का वेट कर रही होती है, तभी यंग हाई उस अपनी कार से आता है, उसे ऑफर करता है उसे छोड़ने के लिए। होरंग मना करती है पर वो उसे अपनी बैठाई। वह बातचीत स्टार्ट करने की कोशिश करता है और कहता है कि क्या तुमने मुझे नहीं पहचाना, मैं वही इंसान हूँ जिसे तुमने डेटिंग ऐप पर चैट किया था। होरंग उसे कोई जवाब नहीं देती। फिर वह उसे घर छोड़ देता है। फिर वह घर आ जाती है सामान पैक करने के लिए और रिंग भी उतार के फेंक देती है। उसी समय वोनसोक होता है, ये वही सीन होता है जब वो अपने घर सामान लेने जाती है, फिर घर छोड़ के चली जाती है। अगले सीन में जंगमिन और जीहो को एक साथ दिखाते हैं। जंगमिन अच्छे फ्यूचर के लिए जीहो को राइटर कॉन्टेक्ट दिखाती है और साइन करने से पहले ध्यान से पढ़ने के लिए बोलती है। जीहो फिर प्रपोजल के पेमेंट के बारे में बोलती है जो कि बहुत ज़्यादा होती है। जंगमिन आहें भरती है और लाइफ के बारे में अच्छा खासा भाषण देती है। जंगमिन कहती है तुम थोड़ा सोच लो, बाद में साइन कर देना। वह कहती है मैं तुम्हारे साथ लंबे समय तक काम करना चाहती हूँ, इसलिए कॉन्ट्रैक्ट साइन करा रही हूँ। फिर जीहो एंड जंगमिन एक साथ लंच के लिए जाते हैं। जीहो पूछती है मैं तुमसे कुछ सवाल पूछना चाहती हूँ। कहती है हाँ पूछो। वो कहती है अगर तुम्हारा बीएफ तुमसे दोबारा मिलेगा तो तुम्हें कैसा फील होगा। जंगमिन को थोड़ा अजीब लगता है। जियो फिर सच बता देती है। वह कहती है सही मेरा हस्बैंड है। यहीं पर सीन कट हो जाता है। उधर संगू सूजी का वेट करता है, जैसे वो आप पास आती है और सडनली जाके ना उसे हक कर लेती है। यह देखकर दोनों बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। संगू फिर उसके फोरहेड पे किस करता है। फिर अगले सीन में दिखाते हैं संगू ऑफिस जाता है, वह सही को नोटिस करता है, उसके पीछे जाता है, उसके हाथ में ना जंगमिन का कार्ड होता है। यह देखकर वह जोर से पढ़ता है, यह सुनकर ना सही डर जाता है। दोनों फिर बाहर बात करने के लिए बैठते हैं। सही कहता है जंगमिन और जीहो एक साथ काम करने वाले हैं। सही कहता है मैं नहीं जानता कि जीहो को क्या बताऊं और कहाँ से शुरू करूं। वह कहता है कि अगर मैंने उसे बताया तो वो ज़्यादा हर्ट हो जाएगी। दोनों उलझन में होते हैं। संगू कहता है जंगमिन की सच्चाई समझाने की बात करता है। संगू फिर उसे इस बारे में सोचने के लिए अकेला छोड़ देता है। तभी ना सही के चारों ओर पत्तियां गिरने लगती है। सही कहता है मैंने सोचा कि मैं उससे फिर से मिल सकता हूँ, शायद मेरे लाइफ में एक बार, पर देर हो जाती है। आगे कहता है मुझे एहसास है कि मैं सिर्फ एक इंसान की चिंता करता हूँ, ये कब शुरू हुआ उसे भी नहीं पता। मुझे लगता है मेरे लाइफ में केवल सूखी पत्तियाँ ही बची हैं। मैंने सोचा कि अपनी पूरी ज़िंदगी उन पत्तियों के गिरने का इंतज़ार में बिताऊंगा और हमेशा अकेला रहूँगा। से ही फिर बुक स्टोर जाता है, जहाँ पर किताब के ऊपर एक स्टेटमेंट पढ़ता है कि मैं कुछ ऐसा नहीं करना चाहता जो किसी व्यक्ति के जीवन का फैसला करे। मैंने सोचा था कि मैं किसी को रुलाऊंगा नहीं। फिर वोनसो को ऑफिस में दिखाते हैं जो पूरी तरह ब्रेकअप के गम में डूबा होता है। वो अपने कंप्यूटर पे गलत कोडिंग कर रहा होता है और गलत प्रोग्राम बना रहा होता है। फिर बोमी आके उसे रोकती है, फिर वह ना उससे सॉरी बोलता है। बो बोमी कहती है कि मुझे पता है तुम्हारा ब्रेकअप हुआ है। वोनसो कहता है तुम्हें कैसे पता? बोमी कहती है तुम्हारे फेस पर लिखा है। वो फिर अपने फेस को टच करके देखता है। उधर से ही की मुलाकात योंग सोक से होता है, जो रात के लिए माफ़ी मांगने आया होता है क्योंकि उसने रात को ड्रिंक करके सही जीहो के साथ कुछ गलत करने की कोशिश की। वह कहता है कि प्लीज़ तुम मुकदमा वापस ले लो। वह पैसे से निपटाने की कोशिश करता है, सही गुस्से से उसे देखता है। फिर उसे याद आता है ये तो वही दिन होता है जब जीहो पूरी रात नाइट ड्रेस में सड़कों पे घूमती उसे मिली थी। वह घर में फिर उसने इनवाइट किया था। योनसो खुद को छुड़ाने के लिए बहुत बहाने मारता है, लेकिन सही उसका बाजू पकड़ लेता है और उसे वार्निंग देता है कि अब दोबारा जीहो के आसपास भी ना दिखे। फिर नेक्स्ट सीन में जीहो और जंगमिन को दिखाते हैं। जंगमिन के पास एक क्वेश्चन होता है जीहो के लिए। वह कहती है अगर मैं कहूँ मैं अभी से ही से प्यार करती है तो तुम क्या करोगे? जीहो कहती है फिर तो हम दुश्मन बन जाएंगे। आगे कहती है मैं उसके दिल के पास आने का इंतज़ार करूंगी। फिर कहती है रियल मैरिज में भी इस बात की कोई गारंटी नहीं होती कि हस्बैंड वाइफ अपने पार्टनर का एक जैसा हार्ट हो। इससे जंगमिन ना थोड़ा असहमत होती है। जियो एक्सेप्ट करती है कि उसकी शादी में नहीं है, लेकिन उसे इस बात पर यकीन है कि दिल चोरी या हड़पने वाली चीज़ नहीं है जो केवल उसके पास आ सकती है। फिर दोनों चले जाते हैं। उधर वोनसो को दिखाते हैं जो अभी ब्रेकअप के गम में डूबा होता है और ड्रिंक कर रहा होता है, क्लब जाता है, लड़कियों के साथ डांस करता है। तभी एक न्यू डांसर की एंट्री होती है जो क्लब में आती है, ऐसा पोल डांस करती है कि लोग देखते रह जाते हैं। सभी लोग तालियां बजाते हैं और उसे चीयर अप करते हैं। और ये लड़की और कोई नहीं होती, हमारी प्यारी बोमी होती है। ध्यान से देखिए इस चेहरे को, आपको लगता है ये ऐसी निकलेगी, इस चश्मा लगाने वाली लड़की इतना इतना अच्छा डांस करेगी। फिर वह ना फ्लोर पे वोनसो को चढ़ा लेती है। वोनसो उसे देख के हैरान होता है और कहता है तुम यहाँ ऐसे ड्रेस में।
वो फिर उसके साथ डांस करने लग जाता है। अगले सीन में सेही को दिखाते हैं जो अपने हाथ पे ना बैंडेज लगा रहा था। इसका मतलब है उसने बहुत अच्छे से पिटाई की है उसकी। सेही फिर मॉम से किए गए वादे को याद करता है कि उसकी मॉम चाहती थी वह राइटर बने, राइटर बनने में उसकी हेल्प करे। फिर वह डिसाइड करता है कि वह जंगमिन से मिलने जाएगा ताकि दोबारा लिखने दोबारा लिख सके। फिर से ही उसे कॉल करता है जंगमिन को। फिर वह जंगमिन से मिलने ऑफिस जाता है। दोनों एक दूसरे को हेलो बोलते हैं। फिर सही पूछता है क्या उसकी वजह से जीहो को कोई नुकसान होगा आगे। फिर वो पूछता है क्या जीहो का पति होने की वजह से उसके लेखक बनने की संभावना कम है। जंगमिन इस सबसे परेशान हो जाती है। वह कहती है कि तुम बारह साल बाद मुझसे मिलने आए हो और केवल जीहो की मदद के बारे में पूछने लगे हो। फिर से ही सॉरी बोलता है और कहता है कि मैं उसके सपनों को हासिल करने में उसकी मदद करने के लिए कुछ नहीं कर सकता। फिर दोनों चले जाते हैं। अगले सीन में से ही बस में होता है। वह अपनी खरीदी हुई बुक को पढ़ता है जहाँ पर लिखा होता है वर्ड होते हैं जो लोगों के मुंह से पैदा होते हैं, उनको कानों पे मर जाते हैं। कुछ शब्द मरते नहीं हैं, सीधा दिल में उतर जाते हैं। से ही पोएम पढ़ता है और सोचता है कि ये शब्द दिल में बारह साल से जीवित है जो इतने इतने अचानक कब गायब हो जाएंगे। मैं दिल से छुटकारा नहीं पा सकता, मैंने बहुत कोशिश की। जंगमिन ने उसे पूछा था कि सेही ने जीहो को एक्सेप्ट किया है तो उसने मना कर दिया था। जंगमिन ने उसे एडवाइस दी थी सब तभी तक जिंदा रहते हैं जब तक वे लोगों के दिल तक नहीं पहुंचते। लोगों के दिल तक पहुंचाने के लिए शब्दों को जोर से बोलना चाहिए। फिर से ही अलग अलग पलों को याद करता है। फिर जीहो सूजी घर जाती है। वह फिर अपनी फेवरेट फिल्म ग्रेजुएट लगाती है। सूजी कहती है फिल्म उसे पहली बार हाई स्कूल में देखा था। वह उसका फेवरेट सीन होता है वह जब सभी करेक्टर उसकी किसी की शादी में प्रॉब्लम डाल। अगले सीन में सूजी जीहो टैक्सी का वेट करते हैं। जी उससे कहती है कि संगू का कॉल आया था, वह चली जाए। फिर वह चली जाती है। फिर से ही जीहो को लेने आता है। दोनों एक दूसरे से बातें करते हैं कि पूरा दिन उन्होंने क्या किया। से ही जियो का हाथ पकड़ने की कोशिश करता है बट वो फेल हो जाता है। फिर दोनों घर आ जाते हैं। कैट उनका वेलकम करती है। जी जियो का बिहेवियर थोड़ा अजीब होता है। जियो कहती है मैं तुमसे कुछ कहना चाहती हूँ। फिर वो अपने रूम में चली जाती है। सही सोफे में उसका वेट करता है। फिर जियो फिर अपने रूम से वापस आती है और सोफे में आकर बैठ जाती है। सही कहता है मुझे भी तुमसे कुछ कहना है। फिर इन दोनों का शुरू हो जाता पहले तुम पहले तुम। जियो फिर धीरे धीरे बोलती है कि मुझे सब कुछ ख़त्म करना है। फिर से ही उसे देखता ही रह जाता है, मतलब ब्रेकअप करना है। यहीं पर एपिसोड ख़त्म हो जाता है। सो गाइस अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट में ज़रूर बताना और thank you so much guys love and support के लिए।